I am very good. आप लोग कैसे हैं? Good morning. So let's start. आज हम लोग बात करने जा रहे हैं कुछ उन बेसिक फंडामेंटल्स के बारे में जिनको आपको समझना चाहिए, जिनको आप जानना चाहिए कि अगर हमें कम एज में IAS बनना है, या इसका एक दूसरा मतलब भी होता है, आखिर कौन है जो ज़्यादा एज में IAS बनना चाहता है? एक जिसको शुरुआत से अच्छी गाइडेंस नहीं मिली, दूसरा वो जो तैयारी के दौरान बड़ी गलतियाँ करता है और अटेम्प्ट पे अटेम्प्ट खराब करता जाता है। जनरली 21 साल में IAS कैसे बने, ये जो वर्ड हम यूज़ करते हैं एक सिंबॉलिक है, ये एक सिंबॉलिक है, एक सांकेतिक है। 21 साल में कौन है जो नहीं बनना चाहता? सभी लोग जल्दी से जल्दी इस उम्र में सर्विस में आना चाहते हैं। मैंने जो वेबिनार लिया था उस पर आप लोगों ने इतना प्रेज किया, आपको समझ में आएगा कि आप जल्दी जो है IAS अगर सर्विस में जाते हो तो बहुत कम समय में आप जो है वो कैबिनेट सेक्रेटरी या चीफ सेक्रेटरी की रैंक आप आसानी से हासिल कर सकते हो। आपकी सर्विस एक्स्ट्राऑर्डिनरी होती है, अनुभव आधारित सर्विस होती है। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण है कि क्यों नहीं बन पा रहे हैं, हम इस पे बारे में बात करते हैं। एक्चुअली इस सर्विस को लेकर जो यहाँ पे मैं लगातार प्रयास करता हूँ यूट्यूब पर आकर या तमाम अन्य वेबिनार के माध्यम से, वो एक ज़बरदस्त तरीके से जो है वो एक बदलाव लेकर आता है। इस सर्विस की एक बड़ी अलग ही एक रिक्वायरमेंट है। इस सर्विस में पर्सनैलिटी पे बात होती है। जैसे सचिन ने लिखा कि आज मैंने आपके लिए एक पोएम लिखी है, सचिन मुझे मिली और मैं बहुत ही प्रसन्न हूँ। ओजांकियंस वैसे भी बहुत ही अलग हटकर काम करते हैं और एक से एक नई नई चीज़ें हम इनोवेट करते हैं। एजुकेशन और ये यूपीएससी की जो आपका करियर है वो इनोवेशन का नाम है। आपको नई परिपाटी पैदा करनी होती है, नया परिपाटी बनाना होता है, नए टास्क को जो है वो स्थापित करना होता है। तो बहुत सी नए नए काम भी हमें करने होते हैं। तो चलिए आज हम बात करते हैं कि अगर हम क्यों नहीं बन पा रहे हैं, आखिर वो हमसे गलतियां क्या होती हैं, हमारे अटेम्प्ट क्यों खराब हो जाते हैं, क्या हम पढ़ने में कमज़ोर हैं शायद, या हम क्यों नहीं हम जल्दी समझ पाते हैं, कम एज में ये बात समझ पाते हैं कि हमें बेसिकली जो है वो कैसे अपनी चीज़ों को करना है। अब एक स्टूडेंट ने लिखा है कि आ, सर मुझे फुल प्रूफ प्लान चाहिए। प्लान से कुछ नहीं होता है, ठीक है। प्लान तो बहुत से बनाए जाते हैं। प्लान तो मेरे ख्याल से अगर आप पीछे अपनी ज़िंदगी पलट के देखो, डायरी वायरी लिखते होगे तो आपने ढेर सारे प्लान बनाए होंगे। सवाल है कौन है जो सुबह ये टाइम टेबल नहीं पता, सुबह चार बजे उठ के पढ़ना, ये किसको नहीं पता है? सवाल है हम क्यों नहीं कर पाते हैं, ठीक है। वो पर्सनालिटी में वो हमारी कमियां क्या हैं? क्या तुम्हें प्लान बनाना नहीं आता? बिल्कुल आता है तुम्हें। अगर आता है तो उसको एग्जीक्यूट क्यों नहीं कर पाते? देखो तुम अपनी ज़िंदगी में एक बार पलट के देखो, तुमने कितने टाइम टेबल बनाए होंगे, कितनी प्लानिंग की होगी अपने, चाहे बोर्ड का एग्जाम जब रहा होगा तुमने कितनी कस्में खाई होंगी, और आज वो नहीं पूरा हो पाया। रीज़न क्या है? रीज़न है कि हमें प्लान बनाने के साथ साथ हमें उसको एग्जीक्यूट करने के तरीके भी पता होने चाहिए। और दूसरी बात, ये ना बोर्ड का एग्जाम है ना ये यूनिवर्सिटी का एग्जाम है। मैं कई बार कई मंचों पर प्रूव कर चुका हूँ। ये बेसिकली यूपीएससी का एग्जाम है। यहाँ पर्सनालिटीज की जरूरत होती है, तो वो ट्रेट्स अलग होते हैं जो हमें अपने आप को तैयार करने होते हैं। तो चलिए आज हम उसी के बारे में बात करते हैं। आप सभी तैयार हैं पेन और पेपर के साथ, और 21 ईयर में जो है IAS बनने के जो फंडामेंटल्स हैं उसके बारे में मैं बात करूंगा। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं हम लोग। अगर आपको शुरुआती दौर में, मैं कई बच्चों से मिलने के बाद, कई महत्वपूर्ण बातों पे डिस्कशन करने के बाद मैंने एक कुछ ट्रेड्स बनाए हैं, ठीक है, जो आप आज लिख लें और मेरे साथ जुड़कर आप इनको लगातार सीखते रहेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत इंपॉर्टेंट ये सेगमेंट है। अगर आप सक्सेस होना चाहते हैं जिंदगी में, लोगों को लगता है कि कहते हैं कि ना सक्सेस पाना है यार, IAS बनना है, लेकिन सक्सेस कोई डेस्टिनेशन नहीं। पहली बात तो मेरी बात ध्यान सुनना, सक्सेस कोई डेस्टिनेशन नहीं कि ये करेंगे और हो जाएगा। हाँ, भगवत गीता में भी कहा गया, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। और यहां पे जो सक्सेस है, वहां पे जब दो बहुत जाने माने, अगर आपको कभी प-, मौका मिले तो दो जाने माने राइटर्स हैं, पढ़िएगा। एक है जेम्स क्लियर जिन्होंने एटॉमिक हैबिट लिखी है, और एक है चार्ल्स डुहिग जिन्होंने पावर ऑफ हैबिट लिखी है। इन दोनों ने आदतों के बारे में बहुत विस्तार बताया। ऐसे ही कंपाउंड, अ, इफेक्ट जो है उन्होंने एक किताब लिखी है। तो जब आप इसके बारे में पढ़ेंगे तो आपको बड़ी गहराई से कुछ चीजें पता चलेगी। ये पता चलेगा कि सक्सेस कोई एक बार लक बाई चांस या कोई, आ, तुक्का लग जाना या कोई जो है हिट हो जाना, ये नहीं है। सक्सेस बेसिकली एक हैबिट है। जो लोग सक्सेस होते हैं वो आपने देखा होगा उस क्षेत्र में धीरे-धीरे उनको महारत हासिल हो जाती है। सक्सेस एक आदत है। आदत का मतलब होता है कि फॉलो अ शेड्यूल, एक चीज को इतनी बार करना कि तुम्हारा ब्रेन अपने शॉर्टेस्ट पाथ को अचीव कर ले। हमारा ब्रेन बेसिकली क्या होता है, किसी भी काम करने, करने के लिए एक शॉर्टेस्ट पाथ की उसको जरूरत पड़ती है। उसको एक सबसे, सबसे एक तरह कह सकते हैं ना कि हमारा ब्रेन जो है वो अपनी एनर्जी को हमेशा सेव करना चाहता है। तो आपने देखा होगा जिस चीज़ की आपको आदत पड़ जाती है वो चीज़ आप बार-बार करते हैं और उससे छूट नहीं पाते हैं। मोबाइल चेक करने की आदत है तो बार-बार हाथ अपने आप जाता है, तुरंत ऐसा लगता है कि कुछ थोड़ी देर में हमें एक उसकी इम-, इम्पैक्ट है। किसी को कुछ बार-बार चाय पीने की आदत है, किसी को कुछ खाने की आदत है, तमाम तरह की आपने देखा होगा हमारा ब्रेन बार-बार उसको, आ, लेकर आता है। यहां पर जो है दुनिया भर के जाने माने जो, आ, आ, मोटिवेशन स्पीकर्स हैं या जो न्यूरो साइंटिस्ट हैं वो कहते हैं सक्सेस भी एक हैबिट होती है। ठीक है, अब सक्सेस एक हैबिट है तो मैंने इसको यूपीएससी के हिसाब से जो सफल कैंडिडेट हैं जिन्होंने बहुत मुश्किलों से, खासतौर पर उनकी बात कर रहा हूं, जिन्होंने, आप जब कहते हैं ना कि सर मेरी सिचुएशन बड़ी खराब है, जिन्होंने गरीबी से लड़कर आदिवासी इलाकों में रह के, जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास में फेल होकर, जिनके, जिन्होंने ये कहा, जिन्होंने करस्पॉन्डेंस से अपनी पढ़ाई की, उनके आसपास बिजली नहीं थी, उनके नियरेस्ट जो है वो लगभग डेढ़ दो सौ किलोमीटर दूर पहला जो है विद्यालय था, ऐसे स्टूडेंट से बात करके जहाँ से नियरेस्ट हॉस्पिटल ही 80 किलोमीटर था, बरसात के दिनों में बड़े गड्ढे हो जाते थे, शहर जाने के लिए कोई सुविधा नहीं थी। मैं उन बच्चों से बात करने के बाद जो मैं लगातार उनके इंटरव्यूज लेता हूँ, वहाँ से मैंने कुछ चीजें निकाली कि यूपीएससी में कौन सी सक्सेस हैबिट्स आपके अंदर होनी चाहिए। अब अगर मैं बात करूँ सक्सेस हैबिट्स की, तो पहले चीज क्या हुई कि सक्सेस कोई लक बाई चांस नहीं है, कोई एक तुक्का नहीं है, सक्सेस एक हैबिट है। ये हमें अपनी आदतों, अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में लेकर आना होता है और हमें इसको इतनी बार करना होता है कि सक्सेस पाना हमारी आदत बन जाए। हम जिस चीज में हाथ डालें वहाँ हम उसको अपना बेस्ट निकाल कर लेकर आ सकें। आइए बात करते हैं कि कौन-कौन सी ऐसी सक्सेस हैबिट्स हैं जो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। बात करता हूं सबसे पहला, जो यूपीएससी के कैंडिडेट्स से मैंने बात की, मुझे याद है सबसे पहली जो है लिख लीजिए इसको और इसको अपने जहाँ पे आप पढ़ने बैठते हैं ना, मेरा आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, यहाँ उसको टांग दीजिए। ये कोई एक दिन में आने वाली चीज नहीं है। मैंने कहा हैबिट, हैबिट के बारे में चार्ल्स डुहिग ने कहा कि अपने आप को परिवर्तित करना पड़ता है, चाहे बुरी आदतें छोड़ना हो चाहे नई आदतें सीखना हो, इसके लिए आपको बहुत ज्यादा अंदर से प्रयास करने पड़ते हैं। एटॉमिक हैबिट में जेम्स क्लियर ने भी यही बात कही है कि आपको छोटे-छोटे प्रयास करने पड़ेंगे और तब तक करने पड़ेंगे जब तक आपका न्यूरल नेटवर्क सेटअप नहीं हो जाता, आपके ब्रेन को एक इलेक्ट्रोकेमिकल पाथ नहीं मिल जाता कि मुझे बार-बार ये चीज करनी है। तो बुरी चीजें भी आदत हैं और अच्छी चीजें भी आदत हैं। दिमाग के साथ यही प्रॉब्लम है कि वो अच्छे और बुरे के बीच का फर्क नहीं कर पाता। आपको किसी को सिगरेट पीने की आदत है, थोड़ी देर बाद उसको लत लगती है, अचानक से उसको क्या होता है, एक रिस्पॉन्स आता है, क्यों बोलता है कि यार सिगरेट पीनी है। किसी को तंबाकू खाने की आदत है तो वो तंबाकू खाएगा। इसी तरह से अच्छी और बुरी आदतों में कोई भी फर्क नहीं होता है। सवाल यह है कि हमें क्या ऑप्ट करना है, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, राइट। तो अब हम बात करेंगे कि यूपीएससी के स्टूडेंट्स को, अगर आप 21 ईयर में सपना देखते हैं यूपीएससी में जाने का, अगर आप गलतियाँ कम से कम करना चाहते हैं, सिंबल ये है कि आप गलतियाँ कम से कम करना चाहते हैं, अपने अटेम्प्ट खराब नहीं करना चाहते हैं, तो आपको कुछ चीजें अपनी पढ़ाई के साथ अपने जीवन में उतारनी पड़ेंगी। जरा ध्यान से समझिए। पहला है रीडिंग न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर को पढ़ना। आप कहेंगे साहब क्या आश्चर्य की बात है, ये देखो मेरे घर में न्यूज़पेपर आता है, मैं तो पढ़ लेता हूँ। लेकिन अगर आप शाम को साढ़े चार बजे जब मैं सिलेबस एनालिसिस की क्लास में हूँ और जब न्यूज़पेपर पढ़ना और एक चाय की दुकान पर न्यूज़पेपर पढ़ना और एक UPSC Aspirant जब न्यूज़पेपर पढ़ता है, चाहे वो कोई भी न्यूज़पेपर हो, जमीन आसमान का अंतर होता है। बात करने का तरीका बदल जाता है, उसकी अप्रोच बदल जाती है, उस पर आपके पर्सपेक्टिव बदल जाते हैं, ये सारी चीजें बदल जाती है। और सबसे बड़ी बात ये हैबिट है। एक सफल कैंडिडेट से मिला, हाल ही में उसका सिलेक्शन हुआ था, तो मैं जब उससे, जब क्या नाम है मिलने के लिए आया तो मैंने देखा ऐसे ना न्यूज़पेपर, अब सिलेक्शन हो चुका है, अब आप सेलिब्रिटी हो चुके हो, ऐसे न्यूज़पेपर ऐसे, तो कार में मेरे साथ मैंने कहा क्या हुआ, ये अभी भी न्यूज़पेपर, क्या बात है? बोला सर आदत बन गई है इसकी, मतलब ऐसा लगता है कि सुबह अगर न्यूज़पेपर ना पढ़ो ना तो तड़पने लगता है मन की, जैसे लग रहा है कि हम पूरी दुनिया से कट ऑफ हो गए। इतनी, इतने समय से इसको पढ़ते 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 ऐसी आदत हो गई है कि अगर न्यूज़पेपर सुबह ना मिले तो जो है वो एक अजीब सा पागलपन सा लगता है। फिर क्या हुआ, एक बार ऐसे चर्चा हो रही थी किसी और अभ्यर्थी से, तो अब भाई आईएएस बन गए हैं, शादी हो रही है, वो भी आईएएस हैं। तो मैंने पूछा कि मतलब क्या चक्कर है, दोनों लोगों का जब है कैडर भी अलग अलग है और अलग अलग आप उसमें भी हैं, तो बड़ा दिक्कत नहीं हो जाएगी, मतलब डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है और इस तरह से न्यूली मैरिड हैं आप लोग, फिर भी अलग अलग स्टेट्स में। तो बोले सर हम लड़की से शादी नहीं कर सकते। मैंने कहा क्यों? बोला सर क्या बात करेंगे, वो पूछे कि दाल चावल के बारे में, और यहाँ आदत हो गई कि देश दुनिया में क्या चल रहा है, प्रशासन में क्या चल रहा है, आज डीएम ने क्या कहा, आज जो है वो मुख्यमंत्री ने क्या कहा। हम ये बात किसके लिए पढ़ रहा हूँ? जीएस पेपर वन, जीएस पेपर टू, अपने ऑप्शनल सब्जेक्ट, जीएस पेपर थ्री, किसके लिए पढ़ रहा हूँ? जब आप इस तरह से उसको पढ़ना शुरू कर देते हैं तो आपको बहुत बड़े चेंजेस दिखाई पड़ते हैं। क्लियर है? तब आपको बहुत बड़े चेंजेस दिखाई पड़ते हैं। तो पहली चीज, इट शुड बी हैबिट, ये आदत होनी चाहिए। न्यूज़पेपर ना मिले आप तड़पने लगे। और मैंने बहुत करीब से ऐसे लोगों को देखा है जो बहुत ही ज्यादा यहां पर इंपॉर्टेंट तरीके से काम करते हैं, राइट। चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट। अगला जो हमारा सेगमेंट है which is very important, time management. ये भी हैबिट है। और तुम्हें पता होगा जिस स्टूडेंट, टाइम तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन है। कौन है जो तुम्हारा सिलेबस पूरा नहीं होने देता, कौन है रिवीजन नहीं करने देता, कौन है जो तुम पर डे जो है वो न्यूज़पेपर पढ़ना चाहते हो टाइम ही नहीं मिल पाता है, रिवीजन करना चाहते हो टाइम ही नहीं मिल पाता, नोट्स बनाना चाहते हो टाइम ही नहीं मिल पाता, एक्स्ट्रा अपनी बुक पढ़कर अपना जो है पर्सनालिटी डेवलप करना चाहते हो टाइम ही नहीं मिल पाता। ज्यादातर लोग यही कहते हैं कि साहब टाइम ही नहीं मिल पाता। अच्छा, मतलब तुम्हारे 24 घंटे और एक टॉपर के 24 घंटे में क्या उसके पास ज्यादा 24 घंटे हैं, तुम्हारे पास कम 24 घंटे? ऐसा कोई वर्ड होता है? ऐसा कोई वर्ड नहीं है। सवाल यह कि हम एक जो एक व्यक्ति होता है कॉमनली वो टाइम मिसमैनेज करता है। पलट के देखिए, आपने लाइफ में कितनी बार ऐसा रहा होगा कि आपने चाहा होगा कि बोर्ड में आप टॉप करें, मेरिट में आए, अच्छे नंबर लेकर आए, और कितनी बार ऐसा हुआ होगा कि जब आपको जो है वो आप टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पाए और उसकी वजह से आप अपना मनचाहा रिजल्ट नहीं प्राप्त कर पाए, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो अगली जो हैबिट है टाइम मैनेजमेंट स्किल को सीखना। याद रखिएगा, टाइम मैनेजमेंट में शेड्यूल होता है और शेड्यूल में हैबिट्स होती हैं। आपको टाइम टेबल नहीं बनाना, टाइम मैनेज करना है अपने हिसाब से। टाइम मैनेजमेंट क्या होता है? सेल्फ होता है। मैं नौकरी पे जाता हूं, मेरा टाइम मैनेजमेंट अलग तरीके से होगा। मैं कॉलेज स्टूडेंट हूं, मेरा टाइम मैनेजमेंट अलग तरीके से होगा। हाउस वाइफ, मेरा टाइम मैनेजमेंट अलग तरह से होगा। फुल टाइम प्रिपरेशन करनी, मेरा टाइम मैनेजमेंट अलग से होगा। मैं रात में पढ़ता हूं तो मेरा टाइम मैनेजमेंट अलग होगा। मैं मॉर्निंग में उठकर पढ़ता हूं, मेरा टाइम मैनेजमेंट अलग होगा। मेरी साइकाडियन साइकिल क्या है, इस हिसाब से मेरा टाइम मैनेज होगा। तो टाइम मैनेजमेंट अपनी खुद की व्यक्तिगत संपत्ति होती है। जो खुद को जितना ज्यादा समझता है, जितना खुद के लिए ईमानदार है, उतना ही ज्यादा वो अच्छा टाइम मैनेजमेंट।